अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel SK world. आज मैं लेकर आई हूँ आप सबके लिए बहुत ही चटपटी और चटखारेदार दो चटनियों की recipe, जिसे मैंने एक ही मटेरियल से तैयार किया, यानी कि एक chutney तैयार की और उसी मटेरियल से मैंने दूसरी chutney तैयार कर ली। यूँ समझ लें एक तीर से दो शिकार। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो उसे ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस chutney को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए चार अदद लहसुन के जवे, तीन से चार अदद हरी मिर्च जिनको मैंने मोटा मोटा सा काट दिया है, एक अदद टमाटर, कुटी हुई लाल मिर्च और नमक और हाफ कप के करीब हरा धनिया। अगर आप पुदीना डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। तो सबसे पहले लहसुन डालेंगे और उसको अच्छी तरह से कूट लेंगे, यानी कि उसका पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पर अगर आप मिक्सी या चॉपर का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। लहसुन को डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे कटी हुई हरी मिर्चें और इसको भी पीस लेंगे और इसी के साथ ही टमाटर भी शामिल कर देंगे। अब इन्हें अच्छी तरह से पीस लेंगे। देखें इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट नहीं तैयार करना, हमने हर चीज़ को दरदरा सा कूटना है ताकि इसमें डली हर एक एक चीज़ नज़र आए, तो बहुत ही खूबसूरत लगती है। इस chutney को ramzan मुबारक के महीने में ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि हमारे दस्तरखान में ramzan के महीने में हर वक्त chutney मौजूद होती है। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छी तरह से पीस लिया है। अब बारी आती है सबसे एंड में हरे धनिया की। हरा धनिया डालने के बाद इसे भी हम अच्छी तरह से पीस देंगे। कोई मुश्किल नहीं है, जस्ट तीन मिनट से भी कम टाइम मुझे लगा है इस chutney को तैयार करने में। तो ये recipe मेरी मदर इन लॉ की है। जब भी वो ये chutney बनाती हैं तो साथ में मकई की रोटी तो लाजमी बनाती हैं। सो ये chutney मुझे बहुत ही पसंद है, तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाए। हम जितने भी बड़े शेफ़ बन जाएं, लेकिन जो हमारी माओ के हाथों के जो टेस्ट होते हैं ना, वो कहीं पर भी हमें ना मिल सकते हैं और ना ही वो चीज़ हमारे हाथों में आ सकती है, लेकिन हम कोशिश तो कर सकते हैं। तो जनाब यहाँ पर मैंने इसे पीसने के बाद अब इसमें मैं शामिल कर रही हूँ दड़ा मिर्च, यानी कि कुटी हुई लाल मिर्च वन टेबल स्पून। आपने इन मसालों को कूटना नहीं है, यानी कि इसको पीसना नहीं है। अब मैं इसमें शामिल करूँगी नमक हस्ब ज़ायका। नमक डालने के बाद अब हमने इसको मिक्स करना है, स्पून की मदद से मिक्स कर लेंगे। तो जनाब यहाँ पर तैयार होगी हमारी एक अदद chutney. अब जो बाकी chutney है उसको कैसे तैयार करना है तो मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इसको डाल लेंगे एक अच्छी सी प्यारी सी डिश में। माशाल्लाह देखें कितनी ज़बरदस्त chutney बनके तैयार हुई है, एक एक चीज़ नज़र आ रही है। इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि इसका फ़ाइन पेस्ट तैयार मत कीजिएगा, वरना जो लुक मैं आपको दिखा रही हूँ ना तो ये बर्बाद हो जाएगा। तो आपने इसी तरह से तैयार करना है। चलें जी, यहाँ पर एक chutney तैयार होगी। अब मैंने क्या किया है कि थोड़ी सी दही ली है, यानी कि दो से तीन चम्मच मैंने दही ली है, उसमें शामिल कर रही हूँ बस एक चम्मच यही वाला पेस्ट, यानी कि जो chutney मैंने बनाई थी ना वही इसके अंदर मैंने एक चम्मच डाल दी बस। अब दही वाली chutney जिसको पसंद है वो दही के साथ खाए, और जो सिंपल chutney खाना चाहता है तो वो भी उसको आसानी से मिल सकती है। तो यहाँ पर दोनों chutney हमारी बन के तैयार हो गई हैं बिल्कुल शॉर्ट टाइम में। मुझे नहीं लगता कि इससे भी आसान recipe आपको कोई मिली होगी। बहुत ही झटपट और आसानी के साथ ये chutney बन के तैयार हुई है। कैसी लगी आपको मेरी आज की ये recipe?
अगर पसंद आई तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हाँ, अगर चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक लाजमी कर दीजिएगा। इससे ये होगा कि मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँच जाएगी। अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में लाजमी किया करें। इससे ये होता है कि हमें मोटिवेशन मिल जाती है न्यू वीडियो बनाने की। ramzan मुबारक से रिलेटेड आपको कोई भी recipe चाहिए हो तो मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। मेरी भरपूर कोशिश होगी कि आसानी के साथ उस recipe को आपके साथ ज़रूर शेयर करूँ। अपना और अपने चाहने वालों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।